अर्जुन राम जी लगातार तीन बार जो है सांसद रह चुके हैं और आज उन्होंने चौथी बार के लिए जो है आवेदन हुआ है और कैंडिडेट घोषित हुआ है। उनके कि सबसे पहली बात तो ये है कि ये रिटायरमेंट के बाद इन्होंने राजनीति शुरू की। उससे पहले बीकानेर जिले में कभी भी किसी भी समस्या को लेकर इन्होंने मुद्दा नहीं उठाया। एक दूसरा मुद्दा यह है कि तीन बार रह गए, लेकिन मुझे कहते हुए दुख है कि ये कलेक्टर रहे हुए हैं, लेकिन आज बीकानेर जिले में ये एक भी काम नहीं गिना सकते। तीसरा पॉइंट, इन्होंने बीकानेर जिले की कभी भी गंभीर समस्या पार्लियामेंट में नहीं उठाई, चाहे कैसी भी प्रॉब्लम है। और मुझे दुख है कहते हुए कि कलेक्टर आईएएस रहा हुआ आदमी और आज एक काम नहीं गिना सकते, क्योंकि हम जो जनसेवक होते हैं उनका प्रमुख उद्देश्य होता है कि हम पांच साल बाद जब रिन्यू के लिए वापस जाए तो हमारे दो पांच चार उपलब्धि होनी चाहिए।
लेकिन गोविंदराम जी, बड़ी चुनौती है, परिसीमन के बाद आप तीन चुनाव हार चुके हैं और उससे पहले धर्मेंद्र वहां से बीजेपी से जीते थे, यानी चार लोकसभा चुनाव कांग्रेस लगातार हारती जा रही है, ये मान रहे हैं?
मैं बिल्कुल मान रहा हूं कि चार में आया धर्मेंद्र, उसका नारा लगाया एक्टर धर्मेंद्र, और ये चला गया तो कहा कि अर्जुन राम कलेक्टर, पहले था एक्टर अब आ गया कलेक्टर। ये भी मानता हूं कि छोटी मोटी गलतियां कहीं ना कहीं हमारी भी हुई है। एक बार गंगानगर से हम कैंडिडेट लिया है तो जनता ने कहा अभी बाहर का लिया है आप, तो कई बातें रही है, उस वजह से मैं मानता हूं कि हमारी छोटी मोटी भूलें हुई, अन्यथा बीकानेर जो लोकसभा सीट है हमेशा कांग्रेस की रही है। मनफूल सिंह जी रहे, बलराम जाखड़ जी रहे, रामेश्वर डूडी जी रहे, लेकिन रिजर्व आने के बाद मैं ये मानता हूं कि लगातार कैसे ही समीकरण बने, लेकिन अर्जुन राम जी जीतते रहे, क्योंकि बीच में मोदी लहर भी चलती रही। लेकिन इस बार बीकानेर की जनता तय कर चुकी है, चाहे कुछ भी करना पड़े, जो अर्जुन राम ना जनता की सेवा करता, ना कार्यकर्ताओं से मिलता, ना नेताओं की कदर करते, और सीधे कहते हैं कि मैं तो मुख्यमंत्री का दावेदार हूं और पब्लिक में कोई काम नहीं है। अभी भी नारा दे रहे हैं कि हम चार सौ पार है। अरे भाई, जनता के वोट तो अब गिरेंगे, अभी आचार संहिता ही नहीं लगी है।
एक गोविंद जी, चुनाव में ये भी फैक्टर देखा जाएगा, आप कांग्रेस ने अच्छे काम कराए, उसके बाद बावजूद खाजूवाला से चुनाव हार गए, और जिस तरह कह रहे हैं कि माहौल बीजेपी के पक्ष में है और लोकसभा का चुनाव विधानसभा से अलग होता है, तो फिर इन फैक्टर में कैसे आप चुनाव फाइट कर पाएंगे और कैसे जीतेंगे?
देखिए, असेंबली में मुद्दे अलग होते हैं, और आज जो खाजूवाला में चले गए थे बाहर, आज वो पश्चाताप कर रहे हैं। हमने खाजूवाला में विकास के कामों की कमी नहीं रखी, हम मैं तीन से आठ नोखा मेरा वहां कमी नहीं रखी, और जिन लोगों ने वोट नहीं दिए आज वो पश्चाताप कर रहे हैं और वो देख रहे हैं कि जो अर्जुन राम तीन बार बन चुका, आम आदमी का फोन मेरे पास आ रहा है, वो ये कह रहे हैं कि हमने पांच साल में, पंद्रह साल में कभी अर्जुन राम को देखा ही नहीं, पार्लियामेंट बनने के बाद आप जनता के बीच में नहीं जाओ। तो मैं यही सोच रहा हूं कि मैं मंत्री होते हुए हारा, लोग ऊब गए, भाई मंत्री रह गए, सब काम किए, चाहे वो नहर का काम हो, चाहे सड़क का काम हो, चाहे हॉस्पिटल का काम हो, चाहे स्कूलों का काम हो, चाहे कॉलेज का काम हो, मैंने कोई विकास के काम की कमी नहीं रखी।
तो देखिए, बीकानेर से कांग्रेस पार्टी ने Govindram मेघवाल को कैंडिडेट बनाया है और आज कुल 10 कैंडिडेटों की घोषणा, 25 में से 10 कैंडिडेट की घोषणा की गई है। गोविंदराम मेघवाल तो गहलोत सरकार में कैबिनेट मंत्री भी थे और गोविंद जी हमारे साथ हैं।
तो बिल्कुल ये थे गोविंदराम मेघवाल। उनका कहना है कि विधानसभा का चुनाव अलग होता है, लोकसभा चुनाव में
गोविंद जी, बहुत बहुत बधाई आपको।
मैं सबसे पहले मेरे राष्ट्रीय नेतृत्व को बधाई देना चाहता हूं, जिन्होंने मुझे सिंबल दिया और मुझे इस लायक त्याग किया कि आप जाके चुनाव लड़ें।
मुद्दे अलग होते हैं और जनता बीकानेर की है, वहां पर बदलाव चाहती है, क्योंकि लगातार arjunram meghwal वहां पर लोकसभा सांसद की जीत की हैट्रिक लगा चुके हैं, लेकिन इस बार बीकानेर की जनता बदलाव करेगी, ये दावा है गोविंदराम मेघवाल का।
तो मैं आदरणीय खड़गे साहब, राहुल गांधी जी, अशोक गहलोत साहब और हमारे Sukjinder Singh ji और आदरणीय जो।
कैमरा पर्सन इकबाल के साथ मैं Dinesh Dangi, first India news, Jaipur.